नमश्कार दोस्तों श्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों आज हम एक बहुत महत्पूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं जी हाँ दुस्तों उस टॉपिक का नाम है बायो एंजाइम जी हाँ दुस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पायो एंजाइम कैसे बनाते हैं और उसका उप्योग क्या है जी हाँ दोस्तों आपने इंजाइम के बारें बहुत शारा सुना होगा लेकिन आज हम नेश्रली इंजाइम बनाने का बिलकुल प्राक्टिक तरीके से बनाने का जो तरीका है वो आपको हम बताएं लिए अब उस खतम होने के बाद जो एंजाइम हम लोग फिल्टर करके निकालेंगा बोटल से अभी उपर क्रिया आप हम दिखाएंगे कैसे बनाते हैं तो उसको आप जब घर पर अपने यूज करेंगे तो कैसे करेंगे सबसे पहला उप्योग आप लेंगे जल को सक्ष करने में जी हाँ जो हमारे घर में पानी होता है हम लोग पीते हैं उसको सक्ष करने में जैसे हम लोग नल का पानी यूज करते हैं या आरो के यूज करते हैं तो आप ये मान के चलिए मैं क्या बता हूं उसके बारे में वो पानी कभी नहीं पीना है आपको बिल्कुल नेच्रल पानी पीना ह जो आपके hand pump से आता हो कुए से आता हो सबसे सुपर पानी सबसे अच्छा पानी उसके बाद भी अगर आपको लगती है कि उसमें थोड़ी सी असुद्धियां है तो आपको क्या करना है एक लीटर आपके पानी में जो मैं बनाने बताने जा रहा हूं वाई हूं एक लीटर पानी में एक iam reagent आपकर पानी में सिर्थ एक inland लाँ बस इतना करने से आपका पानी पूरई तरह से सुब्ध अपसको अच्छे से स्क्राइब और emerged अपपर पानी पीलेजे नर्मल उसके बाद जो एक लिटर में आपने एक एमेल बायोंजाइम मिलाया है उसके बाद आधा गिलास या एक घूंट आप उसको पी लीजिए उसके बाद आप इनर्जी लेबल तुरंत पीते ही चेकेंडों में आपको तुरंत अहसास होगा कि हाँ इसमें इनर्जी पावर जाद कर देजिए आप अपने नालियों में थोड़ा बूट डाल सकते हैं आप अपने पौधों में डाल सकते हैं जो घर के आपके पावदें उस पर चिड़काओं पर सकते हैं उससे सारे क्रमी की डाउनों सारे खतम हो जाएगे उर्वरा सकती बढ़ जाएगी जमीन पर बायम में डाल देंगे गमले में डाल देंगे तो उसकी उरुबरा सक्ति भाज जाएगी इस चरह धेरो सारे फाइद है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मगड़ी में दोस्तो हमने लिया एक ये दो लीटर का खाली बोटल उसके बगल में आप देख रहे हैं साधारन नल का एक लीटर पानी और उसके बाद एंजाइम बनाने के लिए हमने लिया गेंदे के फोल जी हा मित्रो आप देख सकते हैं ये गेंदे के फूल है जो कि तोड़ दिये गया है छोटे छोटे कर दिये गया है ताकि बोटल में आसानी से आ जाएं अगर इनको तोड़ेंगे नहीं तो यह बोटल में जाएंगे नहीं इसलिए इनको तोड़ दिया गया है इस तरह आप भेस में फलों के छिकले, सबजीयों के छिकले जो भी हमारे किचन में बेस्ट निकलता है जिसमें की प्याज और लहसुन ये सब छोड़के बाकी आप गोभी, टमाटर, अद्रक, नीबु, या फलो के छिकले या सबजीयों के छिकले, मक्टर, आलू के छिकले जो भी वेश्ट पदार्द है वो सब आप ले सकते हैं उनसे सबसे बहुत अच्छा बनाए जा सकता है सब को मिक्स करके भी बना सकते हैं और किसी एक का भी बना सकते हैं इस तरह आप फूलों में जैसे गुलाब है, गेंदा, चमेली है, बेला है इनका सब का भी आप अलग-अलग बना सकते हैं मिक्स करके भी बना सकते हैं अब बनाने की प्रिक्रिया क्या है, उसका अनुपात ही क्या है सबसे मस्ट ये है मित्रों तो इसको आप भली भात समझ ले बनाने का सबसे बड़ा है वो है अनुपात महत्वपूर अनुपात में क्या है सबसे पहले आपको लेना है जैसे हमें एक लीटर पानी का बनाना है तो हमने 2 लीटर पानी की बॉटल लिये है वो भी एर टाइट बॉटल मजबूत तो उसमें आपको सबसे पहले लेना है 100 ग्राम गुड़ ये देखें गुड़ मैंने इस बॉटल में डाल दिया पहले से आप देख सकते हैं ये गुड़ 100 ग्राम मैंने इस पहले डाल दिया इसके बॉटल के अंदर 100 ग्राम गुड़ में 1 लीटर हमें पूरा पानी डालना है ये देखें मैंने एक लीटर पानी ले रख है और उसके बाद उसमें आपका माटेरियल जो होगा रा माटेरियल वो होगा 300 ग्राम मतलब एक तीन दस का उन उपात रहेगा आपका सौ ग्राम गुड़ होगा तीन सो ग्राम रा मटेरियर होगा और एक लीटर पानी होगा इसको सारे को एक बॉटल में मिलाने तो आईए शुरू करता है गुड़ को मैंने पहले ही इसमें बॉटल में डाल दिया सौ ग्राम अभी डालते हैं खूलो के टुक्राइब और इसमें ऐसे डालते जाएगे पूरा जब तक पूरा खतम नहों जाए क्योंकि मात्रा तो पूरी वही रहेगी ना तीन सो एमर इस तरह हम संपूर में डेरियर डाल ये देखिए दोस्तो ऐसे तीन सो एमल सौरी तीन सो ग्राम ये जो फूलो का मेटेरियल है वो मैंने बॉटल में डाल दिया ये देखिए यहां तक बॉटल यहां तक फूलो हो गई अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये जो रखे हुए हैं एक लीटर पानी पूरा एक लीटर पानी इसमें डाला है इस प्रकार बॉटल का पूरा एक लीटर पानी हम इसमें डाल देंगे ये देखिए ये बॉटल में आपके पूरा एक लीटर पानी हो गया माटेरियल हो गया अब इसको हम खुब सारा हिला देंगे ताकि पूरा माटेरियल मिक्स हो जाए बस उसके बाद अब ये माटेरियल को आपको घर में ही रखना है धूप में कहीं नहीं रखना है और हर 24 गंटे पे हर 24 गंटे पे इसका बॉटल ऐसे धीला करना है ऐसे धीला कर देना तो इससे जो गैस बनेगी वो आसानी इस निकल देगा आपको ऐसे धीला करना है उसके पस्चाद फिर टाइट कर देना है हर 24 घंटे में ये एक शिरेड महने तक आपको हर 24 घंटे में इसकी गैस रिलीज करनी है नहीं तो ये बॉटल फट भी सकता है इसलिए हम लोग मजबूत बॉटल लेते हैं जैसे किये तीन महीने बीट जाने पर अब्बे दिन जब पूरा हो जाएगा तब हम इस एनजीम को चानके इस्तेमाल मिलेगे दोस्तो वीडियो पसंद lagi करें और प्रयास भाई बिनोत को सब्सक्राइब करें दोस्तो वीडियो को लाइक अवश्य करना है क्योंकि वीडियो को आप लाइक करेंगे तो वीडियो बूश्ट होगा और अन्य लोगों तक ये महत्पूर्ण जानकारी पहुँच पाएगी जिससे बहुत रहे लोगों को इससे लाब मिल सके नए मित्रो संदोध रहेगा वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने इस्ट मित्रो संग सेर अवश्च करें मिलते हैं दोस्तो एक नए ग्यानमर्दक वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिद